देखिए, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि पाउडर वाला plastar क्या होता है और जिन contractor पर आप भरोसा करके जिन्हें विथ मटेरियल अपने मकान का काम देते हैं तो वो आपके नहीं होने पर आपका कैसे फ़ायदा उठाते हैं और आपको कैसा काम करके देते हैं। आज के इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे के बेल आइकन को हिट करें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मिस्त्री है यानी कि जो वर्कर है उनके द्वारा plastar का काम किया जा रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ हमने वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो और आपका समय भी बच सके। तो यहाँ हम आपको बताने वाले कि जो पहले plastar किया गया है आप उसे देखिए और जो अभी रिसेंटली plastar किया जा रहा है आप उसे देख सकते हैं। दोनों में जो है आपको क्वालिटी का फ़र्क सेम देखने के लिए मिल जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ जो पहले plastar किया गया है आप उसे देखिए और जो अभी रिसेंटली plastar किया जा रहा है उसे देखिए। ये है पहले का plastar, आप देख सकते हैं, जिसमें देखने पे ऐसा लग रहा है जैसे इसे बहुत तेज माल से फिनिश किया गया हो। और अभी का plastar आप देख सकते हैं जिसमें cement की बहुत कमी है, आप देख सकते हैं। और अब जो है इनमें से एक मिस्त्री जो अभी रिसेंटली plastar किया गया है उसके ऊपर में cement उड़ा रहा है। इन्होंने अभी जहाँ तक plastar फिनिश किया है अब इसके ऊपर cement उड़ाया जा रहा है ताकि ये देखने से ऐसा लगे कि जैसे plastar बहुत तेज माल से किया गया है। तो ये काम जो है जब आप जो मकान मालिक है वो contractor पर भरोसा करके उसे विथ मटेरियल काम देते हैं तो वो अपने पैसे बचाने के लिए आपको ऐसा काम करके देते हैं। अगर आप अपने मकान के क्वालिटी पर ध्यान नहीं देंगे, जो contractor है उसके सामान पर ध्यान नहीं देते, उसके माल पर ध्यान नहीं देते हैं, तो वो आपको ऐसा ही काम करके देते हैं। तो यहाँ पर आपसे जो बात बताने वाली थी वो ये कि अगर आप contractor को विथ मटेरियल काम देकर फ्री हो जाते हैं और आप ये सोचते हैं कि हमें अब कोई टेंशन नहीं है, तो वहीं पे आप जो है अपने मकान में क्वालिटी से समझौता कर लेते हैं, क्योंकि जो contractor है वो पैसे बचाने के लिए आपको ऐसे ही काम करके देते हैं। सो आई होप आप समझ गए होंगे कि हम इस वीडियो में आपको क्या बताने वाले हैं कि अगर आप contractor को विथ मटेरियल काम देकर ये सोचते हैं कि हम हर टेंशन से फ्री हो गए हैं, तो ये आपकी बड़ी गलती है, क्योंकि अगर आप ऐसा सोचते हैं तो आपको आगे चलकर आपके मकान में रिपेयरिंग के बहुत सारे काम देखने को मिल सकते हैं। तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करेंगे वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।